इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Wildlife Protection Act 1972 में जो बना था उसके बारे में। ये एक्ट इंडिया में बना था और उसका क्या-क्या खूबियाँ हैं, कितने Schedules है उसमें, और वो Schedules में जो जानवर वगैरह है उसका क्या-क्या, अ, प्रोटेक्शन है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो Wildlife Protection Act 1972 में बना था और इंडिया के पार्लियामेंट के द्वारा वो पास किया गया था, ठीक है। और जब 1972 में ये जो एक्ट बना उसके पहले भारत में मात्र 5 नेशनल पार्क्स थे और अभी आप देखो कितना नेशनल पार्क हो गया, 100 क्रॉस कर चुका है। सो देखो कि Wildlife Protection Act कितना महत्वपूर्ण, अ, रोल, भूमिका वो निभा चुका है और इनफैक्ट वो निभा भी रहा है। आ, ये जो एक्ट है ये क्या करता है, वाइल्ड एनिमल्स जितना भी है जैसे हाथी, शेर वगैरह वगैरह, जितने भी पक्षी है, जितने भी प्लांट है उसको प्रोटेक्शन देता है। और ये एक्ट, आ, Schedules को इस्टेब्लिश करता है, मतलब सूची बनाता है कि ये, ये सूची में जो भी जानवर होगा उसको प्रोटेक्शन मिलेगा, उसको सुरक्षा मिलेगी। इसके लिए ये एक्ट बनाया गया था। ये पूरा भारतवर्ष में अब लागू हो गया। पहले ये जम्मू कश्मीर में लागू नहीं था, बट अब पूरा इंडिया में, क्योंकि अब जम्मू कश्मीर का जो भी केस था वो तो सॉर्ट आउट हो गया, तो अब पूरा इंडिया में ये लागू हो, हो चुका है, ठीक है। और जो भी स्पीसीज़ जिसको कि, आ, जिसको कि बैन किया गया है, मतलब उसको हंट करने में, उसको मारने में, उसको ख़राब करने में, वो सब चीज़ों को भी ये प्रोटेक्ट करता है ताकि वो ज़्यादा नष्ट ना हो जाए, ज़्यादा वो दिक्कत में ना आ जाए। इस एक्ट में ये भी प्रोविज़न है, ये भी, अ, प्रावधान है कि अगर आने वाले समय में अगर गवर्नमेंट को लगे कि हाँ कुछ बर्ड्स ऐसा है या कुछ एनिमल्स ऐसा है या कुछ भी ऐसा उसका प्रावधान है, इसको चेंज किया जा सकता है, तो पार्लियामेंट कानून के तहत उसको बदल सकती है। अभी फ़िलहाल हाल ही में 2021 में अमेंडमेंट आया है डब्ल्यू पी ए का, मतलब Wildlife Protection Act 1972 का, तो उसके बारे में आप लोग जान सकते हो। जैसे हम बताएं कि ये 1972 में बना था 9 सितंबर को, और ये अभी लागू है और अभी चल रहा है, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। और इसके अंडर 6 Schedules है, 6 सूचियाँ हैं, जिसके, अ, जो सूची है 6, उसमें अलग-अलग जानवर को अलग-अलग टाइप का प्रोटेक्शन मिलता है। जैसे Schedule 1 और Schedule 2 जो है, पहला और दूसरा सूची में सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलेगा। मतलब कि अगर उसको कोई आदमी मारेगा या फिर को-, जैसे हम और आप अगर घूम रहे हो और शेर मान लेते हैं कि वो Schedule 1 में है, उसको अगर आप मार दो तो आपको कानूनन वहाँ पे जुर्म लगेगा, हो सकता है आपको कि, आ, जेल हो जाए, आजीवन कारावास वगैरह हो जाए, तो इस सिचुएशन में, ठीक है। अब Schedule 1 में कौन-कौन से जानवर हैं, तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो आपका राजस्थान में मिलता है, बहुत कम बचा हुआ है, लगभग 100 के 50 के आसपास बचा हुआ है, तो बहुत ज़्यादा इंडेंजर्ड है वो। अगर उसको मारोगे तो अगर आपको पकड़ लिया पुलिस तो फिर आप गए। चिंकारा जो कि बिश्नोई समाज का आप जानते ही होंगे, जिसको कि सलमान भाई बोलता है कि ठोक दिया, ठीक है, तो आपका बिश्नोई समाज का बहुत ही ज़्यादा प्यारा जीव है ये। और चीता, फिर आपका फिशिंग कैट जो कि सुंदरबंस में मिलता है, फिर आपका गंगेटिक डॉल्फिन जो कि गंगास में मिलता है, टाइगर, लायन, घड़ियाल वगैरह वगैरह, ठीक है। और Schedule 2 में कौन कौन है? आसामीज मैकाओ, वाइल्ड डॉग जो कि गुजरात के साइड में मिलता है, और भी अलग अलग जानवर है। तो अगर इन सबको अगर आप मारोगे तो, और अगर आपको आप अगर पकड़ा गए, ठीक है, तो आपको कानूनन रूप से आजीवन कारावास वगैरह भी हो सकता है, या फिर काफ़ी ज़्यादा नुकसान आपको हो सकता है। Schedule 3 और Schedule 4 में जो जानवर को रखा गया है उसको प्रोटेक्शन है, वो भी सुरक्षा में है, लेकिन उसमें कम पेनल्टी लगेगा। जैसे कि अगर Schedule 3 और Schedule 4 वाले जानवर को आप मारे तो आपको 3, 5, 10 साल का सज़ा मिलेगी, लेकिन अगर Schedule 1 वाले इसमें से किसी को आप मारे हो तो आपको हो सकता है आजीवन कारावास मिल जाए, ठीक है। अब Schedule 3 में कौन कौन है? नील गाय हो गया, सांभर हो गया, तो मिलता रहता है, हायना हो गया, ठीक है, वाइल्ड पिग हो गया। तो अगर आप जंगली सुअर को मार दोगे तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, 5-10 साल का आपको जेल होगा। और भी अलग अलग जानवर है, ठीक है। उसके बाद Schedule 4 में रखा गया है palm squirrel, 5 street striped palm squirrel, मतलब कि 5 स्ट्रिप जिसमें रहता है, ऐसा गिलहरी जो आपका हाथ में आ जाए, ठीक है। डक्स हो गया, बुलबुल हो गया, इन सबको अगर आप ठोके दिए, अगर इन सबको अगर आप मार दिए तो आपको 2, 5, 10 साल का सज़ा हो सकता है। और जो Schedule 5 में जानवर रखा गया है उसको वर्मिन डिक्लेयर किया जा सकता है। वर्मिन का मतलब क्या? ऐसा जानवर जिसको आप मार सकते हो, या फिर ऐसा जानवर जो इंसान के लिए, जो जीव जंतु के लिए हानिकारक हो गया है, ठीक है। वर्मिन अगर एक बार कोई सरकार या फिर अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको डिक्लेयर कर दी तो आप उसको फ्रीली मार सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं। जैसे कि अगर चूहा को अगर आप मार दोगे तो थोड़ी आपको पुलिस पकड़ने आएगा, या फिर अगर आप कौआ को मार दोगे तो थोड़ी आपको पुलिस पकड़ेगा। तो ये सब कहाँ पे है? Schedule 5 में रखा गया है और ये सबको वर्मिन बोलते हैं। ये अगर वर्मिन डिक्लेयर कर दिया गया, अगर मान लेते हैं अभी हाल ही में केरल का एक केरल की जो गवर्नमेंट है वो रिक्वेस्ट की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि आप जो है वो जंगली सुअर को वर्मिन डिक्लेयर कर दो ताकि वो बहुत ज़्यादा उपद्रव कर रहा है। तो जैसे वो डिक्लेयर हुआ वर्मिन, Schedule 5 में आ गया, वो Schedule 5 में आया तो केरल में वाइल्ड जो सुअर, जंगली सुअर था उसको आराम से कोई भी मार सकता है, उसमें पुलिस कुछ नहीं करेगी, ठीक है। और जो Schedule 6 में जो एंडेमिक प्लांट्स है, जो आ, जो जान जो पेड़ पौधे हैं Schedule 6 में, उसको आप घर में या फिर कहीं पर भी उसका आप खेती बाड़ी नहीं कर सकते हो, उसको आप प्लांटिंग वगैरह नहीं कर सकते हो, ठीक है। और 2010 का बात करें तो अगर अप्रैल 2010 का बात करें तो लगभग 16 कन्विक्शंस हो चुका है, 16 बार ऐसा सज़ा सुनाया जा चुका है चुका है इस एक्ट के तहत, Wildlife protection Act के तहत, कि हाँ आपने इस शेर को मारा या फिर आपने जंगली सुअर को मारा तो आपको सज़ा होगी 5 साल का कारावास या आजीवन कारावास, इस तरह का सोलह कन्विक्शन हो चुका है। और मेनली ये टाइगर का डेथ के लिए होता है कि टाइगर तो बहुत ज़्यादा डिमांड में रहता है ना, तो टाइगर को मार दिया और पुलिस पकड़ लिया तो उसको सज़ा हो जाती है। और जैसे हम बताएं कि 1972 में ये बना था वगैरह वगैरह, ठीक है। सो ये था अपना आर्टिकल ये था अपना Wildlife protection act 1972 का। एंड आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा, काफ़ी आपको कुछ समझ में आया होगा। आप जान गए होंगे छः स्केड्यूल्स के बारे में, one two three four and five, ठीक है। एंड अगर आपको कोई भी आ, कोई भी दिक्कत है या कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हो। ये वीडियो को आप लोग दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, ये लाइक कर सकते हो इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। कुछ भी पूछना बताना है तो कमेंट कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you very much.